नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास poco m2 है, m3 है या कोई और मॉडल है, तो यहाँ पे आप Apni photo kaise set कर सकते हैं wallpaper पे, या फिर कोई भी एक wallpaper kaise लगा सकते हैं lock screen पे या home screen पे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे गैलरी में से लगा के दिखा देती हूँ। तो गैलरी में से कैसे आपको सेट करना है, तो यहाँ पे आप गैलरी ओपन कर लेंगे और यहाँ पे मैंने ऐप लॉक सेट कर रखा है। तो यहाँ पे कोई भी एक फ़ोटो आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद सेट करने के लिए आप इस पर क्लिक करके करेंगे ऐसे करके, तो यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन आएगा, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, सेट wallpaper पे क्लिक करेंगे यहाँ पे, और इसके बाद यहाँ पे आप ऐसे करके चेंज कर लेंगे इसको, पोजीशन को कितना सेट करना है। और इसके बाद यहाँ पे आपको अप्लाई पे क्लिक करना है। अप्लाई यहाँ पे आपको कहाँ करना है, lock screen पे, home screen पे या दोनों पे। तो मैं इसको home screen कर देती हूँ। सेट हो रहा है, वेट कर लेंगे। सेट हो चुका है। इसके बाद यहाँ पे आप बैक कर लेंगे और यहाँ पे थीम का ऑप्शन आएगा। अब सेकंड वाला हम थीम से करेंगे। तो यहाँ पे पहले तो आप देख सकते हैं कि आप, आपका जो wallpaper है, फ़ोटो है, वो लग चुका है wallpaper पे। अब यहाँ पे थीम में से लेने के लिए थीम पे आप क्लिक करेंगे और wallpaper पे क्लिक कर लेंगे यहाँ पे। अब यहाँ पे जो मर्जी वो wallpaper आप चूज़ कर लेंगे, अप्लाई पे क्लिक कर देंगे और इसको हम lock screen पे सेट करेंगे और यहाँ पे नो thanks कर देंगे। तो आपका lock screen पे wallpaper अप्लाई हो चुका है। अब यहाँ पे आप इसको अनलॉक करेंगे तो देख सकते हैं wallpaper यहाँ पे सेट हो चुका है। तो इस टाइप से सेटिंग कर लीजिएगा lock screen या फिर home screen wallpaper change की। I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।